Good morning student, how are you? I hope you all are fine. Today moral is you must do the thing you think you can't do. मतलब इसका मतलब यह है कि आपको उन चीज़ों को करना होगा जो आपको लगता है कि आप नहीं कर सकते हैं। मतलब होता है ना कि it is impossible तो I am possible. मतलब कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती, आप उसको कर सकते हो। तो जो चीज़ आपको लगता है कि आप नहीं कर सकते उसको तो आपको ज़रूर करना चाहिए। कभी भी उस चीज़ों से पीछे नहीं हटना चाहिए, क्योंकि आप उसी से तो सीखोगे जो चीज़ आपको नहीं आती रहेगी। जो चीज़ आपको आती है वो तो आप सोचोगे कि हम लोग तो कर लेंगे। तो इसीलिए आपको उन चीज़ों को करना होगा जो आपको लगता है कि आप कभी नहीं कर सकते, और दूसरों को भी उसको देख के क्या होगा, मोटिवेशन मिलेगी कि देखो वो कैसे कर लिया। तो आपको अपनी हर चीज़ लगन से करनी होगी। और जैसा कि मैंने बताया है आपको फर्स्ट वीडियो में आपका हाफ चैप्टर हो गया था, अब आगे कंटिन्यू करते हैं आपका हाफ चैप्टर और पूरा करके उसके बाद आप लोग अपनी एक्सरसाइज कंप्लीट कर लीजिएगा। ओके,
तो मैंने पहले वीडियो में आपको ये चैप्टर पढ़ाया था ना, introduction to computer, half half chapter मैंने पढ़ा दिया था आपको, क्यों? तो चलिए आगे देखते हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं आप लोगों ने क्या पढ़ा था। कंप्यूटर क्या होती है? Computer is an electronic machine. ये क्या होती है? एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन होती है जो कि हमारे वर्क को बहुत ही ईजियर और फास्टर तरीके से करती है। क्योंकि अगर ह्यूमन बीइंग करते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, करते करते बोर हो जाते हैं, थक जाते हैं, टायर्ड हो जाते हैं। लेकिन ये मशीन क्या होती है, बहुत ही जल्दी वर्क करती है और बहुत ही फास्ट वर्क करती है और काम को भी बहुत ही ईजी बना देती है। जैसे और इसमें हम लोग कौन-कौन से वर्क कर सकते हैं, कैलकुलेशन कर सकते हैं, लेटर राइट कर सकते हैं, मूवी देख सकते हैं, teacher lesson teach lessons, lesson पढ़ सकते हैं, पढ़ा सकते हैं, म्यूज़िक सुन सकते हैं, चेक स्पेलिंग, स्पेलिंग एरर देख सकते हैं, बजट प्रिपेयर कर सकते हैं और अकाउंट मेंटेन कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्या था आपका, working of a computer. Work कैसे करता है? Computer is a also a machine, वो एक मशीन है और वो किस प्रिंसिपल पे बेस है, आईपीओ। आईपीओ मैंने बताया था इनपुट प्रोसेस आउटपुट, मतलब इनपुट जो आप एंटर करोगे उसका जो प्रोसेस होगा उसके बाद जो रिजल्ट मिलेगा वो आपका क्या होगा, आउटपुट होगा। तो इसी की बेस पे आपका कंप्यूटर क्या होता है, वर्क करता है। जैसे ये देखिए, आपको एग्जाम्पल दिया गया था बनाना मिल्क शुगर का। बनाना लीजिए, मिल्क लीजिए, शुगर लीजिए, उसको फिर मिक्सर में डालिए। तो मिक्सर में क्या हो रहा है, प्रोसेस हो रहा है। आपने इनपुट क्या लिया, बनाना लिया, मिल्क लिया, शुगर लिया, उसके बाद आपका क्या बन के तैयार हो गया, बनाना शेक बन के तैयार हो गया। Features of a computer, features क्या क्या होते हैं कंप्यूटर के? Speed, computer work at a very high speed. Computer क्या होता है, बहुत ही हाई स्पीड में वर्क करता है। एक्यूरेसी मतलब वो बहुत ही, इस पर आप लोग क्या कर सकते हो, मतलब भरोसा कर सकते हो, बहुत ही सही रिजल्ट देता है। स्टोरेज, इसमें स्टोरेज स्टोर करने की वो कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, बहुत से टाइम तक क्या करता है, इंफॉर्मेशन को स्टोर किया रहता है जो कि आपको फ्यूचर में काम आए। डेलीगेंस मतलब ये कोई भी काम बहुत ही लगन से करता है और ये मतलब कि इसको बोरने बोर्डम नहीं होता बो, और टायर्डनेस नहीं होती इसको, मतलब ये थकता भी नहीं है। ओके, वर्सिलिटी, वर्सटिलिटी मतलब क्या होता है, बहुमुखी, मतलब वो कुछ भी कर सकता है, मैनी टास्क ये परफॉर्म कर सकता है हर फील्ड में। क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन में आप लोगों ने क्या पढ़ा था, कंप्यूटर कितने उसमें क्लास में डिवाइड किया गया है, थ्री क्लास में। पहला क्या था, एनालॉग कंप्यूटर, जो आपने देखा था एनालॉग कंप्यूटर पहले, और इस, इसका क्या काम होता था, ये क्या है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, हाइड्रोलिक क्वांटिटी में क्या करता है, वर्क करता है। और कोई भी प्रॉब्लम हो इन सबसे रिलेटेड, ये क्या होता है, ईजिली सॉल्व कर देता है। और ये रेदर देन काउंटिंग मशीन, ये क्या थी, counting, it is uses signals as input, मतलब इसको इसके लिए यूज़ किया जाता था। एग्जाम्पल जैसे डिजिटल थर्मामीटर हो गया, स्पीडोमीटर, थर्मामीटर जानते हो आप लोग, स्पीडोमीटर जिससे स्पीड मेजर की जाती है, तो इस फॉर्म में क्या हो जाता था, इसका यूज़ होता था। डिजिटल कंप्यूटर जो आप लोग अब आप देखते हो अपनी लाइफ में, ये क्या था, इसके नाम से ही आपको क्लियर हो जा रहा है क्योंकि ये इट वर्क विद डिजिट, ये किसी किस चीज़ से वर्क करती है, डिजिट से, जो आपने देखा। और अदर वर्ड में ये क्या होती है, काउंटिंग डिवाइस होती है। इसको digital computer is a counting device, इसको काउंटिंग डिवाइस भी बोला जाता है, जो कि all the expression are coded with the binary digit Scott bit, जो क्या होती है, कोडेड हो जाती है। जो भी एक्सप्रेशन हम लोग है उसको कोडेड होके क्या होती है, बाइनरी डिजिट में हो जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं बिट बोलते हैं। और represented in digital computer is group of bit. क्या होता है, जो भी इंफॉर्मेशन ये देती है, ये रिप्रेजेंट कैसे करती है digital computer, group of bit के फॉर्म में। नेक्स्ट आपने पढ़ा था हाइब्रिड कंप्यूटर। हाइब्रिड क्या होता है, it is a combination of, मतलब दोनों का कॉम्बिनेशन होता है, चाहे वो एनालॉग हो चाहे वो डिजिटल हो। इसकी स्टोरिंग वैल्यू बहुत सी ज़्यादा होती हैं, इसमें लॉजिकल ऑपरेशन, स्विचिंग, ये सब भी होते हैं। These computer mostly use in process of control equipment, मतलब ये इक्विपमेंट को कंट्रोल करने के लिए अधिकतर यूज़ होता है, जो कि कंटिन्यूस प्रोडक्शन होता रहता है, जैसे रेफिनरीज हो गया। Okay, and also at place where signal as well as data are to be entered into computer. जहाँ पे भी डाटा एंटर होते हैं, जैसे न्यूक्लियर पावर प्लांट मैंने बताया था, माइंस, खाने, वहाँ सब में इस कंप्यूटर का क्या होता है, यूज़ होता है। ये कौन सा कंप्यूटर है, हाइब्रिड कंप्यूटर। नेक्स्ट आपका क्या आया था, मैंने पढ़ाया था classification based on size and processing unit. उनकी साइज़ पे, उनकी प्रोसेसिंग पावर पे क्या हुआ था, कंप्यूटर को डिवाइड किया गया था। ये तो पहले उनको मेजर क्लासेस में था, जिसमें आप लोगों ने पढ़ा एनालॉग, डिजिटल और हाइब्रिड। नेक्स्ट क्या था आपका, नेक्स्ट है आपका जो कि साइज़ और प्रोसेसिंग पावर में किया गया, जैसे सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर क्या होता है, वेरी लार्ज पावरफुल कंप्यूटर होता है, room to all size, room to all size होता है। This type of computer typically use, इस जो सुपर कंप्यूटर होता है वो कहाँ पे यूज़ होता है अधिकतर साइंटिफिक और इंजीनियरिंग एप्लीकेशन में, जो कि डिज़ाइनिंग वेपन में यूज़ होता है, वेदर फोरकास्टिंग में, biomedical analysis, research, aircraft design, इन सब बड़े-बड़े कामों में क्या होता है, इसका यूज़ होता है, क्योंकि बहुत ही फास्ट वर्क करता है और बहुत ही बड़ा पावरफुल होता है। मेन फ्रेम कंप्यूटर का यूज़ कहाँ होता है, capable, capable of processing data at very high speed. ये क्या होती है, इसकी जो मेन फ्रेम कंप्यूटर होता है इसकी क्या होती है, बहुत ही हाई स्पीड होती है। जैसे मैंने बताया था आपको, ये hundred of million instruction per second में क्या रखती है, ले लेती है, मतलब फॉलो करती है। They are large in size, बहुत ही लार्ज साइज में। This are use to process large amount of data quickly, मतलब बहुत ही लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा को क्या करती है, क्विकली कर लेती है। Some of best sector in which mainframe computer are use, कौन कौन से सेक्टर हो गए, बैंकिंग सेक्टर हो गया, airline sector, railway, reservation system, मतलब इन सब जगहों पे क्या होता है, मेन फ्रेम कंप्यूटर का यूज़ होता है। नेक्स्ट क्या आता है आपका, mini computer. Mini computer, mini से आपको क्लियर हो रहा है, मिनी मतलब छोटा। ये क्या होता है, बहुत ही स्मॉल होता है, स्मॉल वर्जन कंप्यूटर होता है, जो कि design more than one user at the time but many takes up to two hundred user at a time, not portable, expensive and it generate lot of heat. मतलब ये अच्छा तो होता है बट ये बहुत ही एक्सपेंसिव होता है और नॉट पोर्टेबल होता है और ये इसमें लॉट्स ऑफ हीट भी जनरेट होती हैं। नेक्स्ट आपका नया टॉपिक अब आता है आज से। आज आपको क्या पढ़ना है, प्रीवियस मैंने रिवाइज करवा दिया, अब माइक्रो कंप्यूटर। नेक्स्ट आपके देखिए माइक्रो कंप्यूटर है ना, micro. There are latest technology in computer to reduce the size of computer. मतलब इसमें लेटेस्ट टेक्नोलॉजी जिससे आप क्या कंप्यूटर की साइज़ को क्या करते हैं, कम कर सकते हो। The development of personal computer P C three बोला जाता है, indicating then individual can now have computer at home and small office.
मतलब इंडिविजुअली आप क्या कर सकते हो, इसका यूज़ कर सकते हो, चाहे वो होम हो चाहे वो होम स्मॉल ऑफिस हो। They are durable, cheap, fast and generate less heat. ये क्या होता है, ड्यूरेबल होती है, बहुत ही चीप होती है, मतलब सस्ती होती है, फास्ट और जनरेट वो जैसे मिनी कंप्यूटर में बहुत ज़्यादा ही हीट जनरेट होती है, बट इसमें लेस होती है। The following are the type of micro computer. Micro computer के टाइप देख लेते हैं। टावर कंप्यूटर हो गया, डेस्कटॉप कंप्यूटर हो गया, लैपटॉप कंप्यूटर हो गया, नोटबुक कंप्यूटर हो गया, पा-, पाम टॉप कंप्यूटर हो गया। ये सब क्या है, माइक्रो कंप्यूटर के अंदर के पार्ट्स हैं। ये सब क्या है, उनके टाइप्स हैं मतलब। ओके, पहला क्या है, tower computer. These are computer that are position vertically on their stand. They are not usually that portable. That are two type of tower computer. ये क्या होता है, that are position vertically, vertically ये रहता है। ओके, ऑन देयर स्टैंड मतलब स्टैंड से क्या वर्टिकली रहता है। और ये क्या होता है, दे आर नॉट पार्ट, इसको आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते हो। There are two type of tower computer, computer namely two type के टावर कंप्यूटर होते हैं। पहला क्या होता है, full tower. Full tower this type of two carries और comes along with speaker on the system unit. इसके साथ क्या है, टू कैरीज और comes along with speaker, speaker के साथ होता है। इसको क्या बोलते हैं, full tower computer. Mini tower में क्या होता है, डज नॉट कैरी और कम अलॉन्ग विथ स्पीकर, मतलब इसके साथ स्पीकर नहीं रहता है, उसको क्या बोलते हैं, मिनी टावर। नेक्स्ट क्या आता है, डेस्कटॉप कंप्यूटर। डेस्कटॉप कंप्यूटर क्या होता है, these are micro computer that lie horizontally on their stand. वो वर्टिकली था और ये हॉरिजेंटली और एंड डेस्क और desktop. It is most office the desktop computer is placed on a desk while the monitor rest on the top of it. मतलब ये क्या होता है, डेस्कटॉप पे, डेस्कटॉप पे और उसके टॉप पे देख रहे हैं ना आप, ऐसे रहता है हॉरिजेंटली और डेस्क पे रहता है। टॉप ऑन इट क्या होता है, monitor, desk while the monitor rest on top of it. देख रहे हैं ना फिगर में, ऐसे होते हैं desktop computer. Laptop computer, laptop computer कैसा होता है, these are very portable computer. ये क्या होते हैं, पोर्टेबल कंप्यूटर होते हैं, इजली आप एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हो। Design supported on the lap, the laptop computer are more portable when compare to desktop और टावर कंप्यूटर। मतलब ये बहुत ही ईजियर होता है, बहुत मोर पोर्टेबल, क्योंकि आप एक जगह से दूसरी जैसे टावर कंप्यूटर हो गया, डेस्कटॉप, आप डेस्क, इसको डेस्क पे उसको ले नहीं जा सकते, लेकिन इसको क्या कर सकते हो, एक जगह से दूसरी जगह ले सकते, ले जा सकते हो। तो ये इससे डिफरेंट होता है। नेक्स्ट आता है आपका, अ, नोटबुक कंप्यूटर। नोटबुक कंप्यूटर क्या होता है, these are portable, are very portable computer, usually notebook और टेक्स्ट बुक साइज। देखिए ये पोर्टेबल होता है, यूज़, ये कैसे यूज़ होता है? यूजुअली नोटबुक और टेक्स्ट बुक साइज़ के लिए। These notebook computer are a little smaller than the laptop computer but perform the same task. मतलब लिटिल स्मॉलर, थोड़ा सा स्मॉलर होता है, बट ये क्या करता है, सेम ही टास्क परफॉर्म करता है, मतलब कोई डिफरेंस नहीं, डिफरेंट नहीं होता है इन लोग में, आप इजली ये परफॉर्म कर लेता है। नेक्स्ट क्या होता है, palm top computer. Palm top computer क्या होता है, these are very small computer. ये कहते हैं बहुत ही स्मॉल कंप्यूटर होता है, design to be operated on the palm like mobile phone. ये किसकी तरह होता है, मोबाइल पाम मतलब ये होता है ना हथेली, तो क्या होता है ईजिली, जैसे लाइक मोबाइल फ़ोन हो गया, कैलकुलेटर हो गया, ऑर्गेनाइजर हो गया, एटसेट्रा, ये इनकी तरह होता है। These type of computer among the smallest size of computer, मतलब क्या है, स्मॉलेस्ट साइज ऑफ कंप्यूटर होते हैं। जैसे कि आप ये देख रहे हो ना फिगर में, क्या है ये, palm computer. Next advantage and disadvantage, मतलब एडवांटेज से क्या फ़ायदा है, डिसएडवांटेज से क्या नुकसान है। In the era of technology most of the people have a computer as a good friend. इस युग में, एरा मतलब युग में, मतलब people have computer as a good friend, मतलब एक अच्छे दोस्त की तरह पीपल क्या, अ, मतलब कंप्यूटर क्या है, उनका फ्रेंड है। But there are two faces to tell you it is a good friend और नॉट. मतलब इसके दो फेसेस है, एक तो आप एक इसको अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हो, एक आप बुरी तरीके से। मतलब एक अगर ये अच्छा भी है तो बुरा भी है, जिस तरीके से यूज़ हो गया उस तरीके से आपको बेनिफिट देगा। बट गुड फ्रेंड है कि नहीं है, ये चलिए हम लोग देखते हैं। एडवांटेज क्या है, computer are not only use for personal purpose. Computer केवल पर्सनल पर्पस के लिए हम लोग यूज़ नहीं करते, they are mostly use in the organisation, और इसको हम लोग ऑर्गेनाइजेशन में भी यूज़ किया जाता है। These use computer to record data of their customer. किस लिए यूज़ किया जाता है, टू रिकॉर्ड डाटा यूज़ करने के लिए कस्टमर का। Banking is using computer for maintaining account and managing financial transaction. जो बैंक होता है वो किस लिए यूज़ करता है, अकाउंट को मेंटेन करने के लिए, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन को मैनेज करने के लिए, इसलिए जो भी लेन देन हो रही है उसको अकाउंट मेंटेन करने को, पैसा डिपॉजिट, विड्रॉ, इन सबको क्या करता है, नोट करने के लिए कंप्यूटर का यूज़ होता है। They are providing facility of online banking. Computer से आप लोग को कौन सी फैसिलिटी मिल जाती है, जैसे आप अभी, अ, मोबाइल से क्या नेट बैंकिंग का यूज़ करते हो, ऑनलाइन पेमेंट आप कुछ भी कर सकते हो, रिचार्ज कर सकते हो, बिल पेमेंट कर सकते हो, वैसे ही आप कंप्यूटर से भी कर सकते हो, ये भी फैसिलिटी प्रोवाइड करती है।
Customer can check account balance using the internet. आप मतलब ऑनलाइन आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो, अपनी बैलेंस की इंक्वायरी कर सकते हो इंटरनेट का यूज़ करके कंप्यूटर में। Different task are perform automatically by using computer. Different different task आप लोग परफॉर्म कर सकते हो यूज़ करके कंप्यूटर का। It reduce the need of people. इससे क्या होता है, लोगों की ज़रूरतें क्या हो जाती है, कम हो जाती है। Getting an information is very easy by using computer. इससे क्या होता है, इंफॉर्मेशन आप लोग को ईजिली मिल जाती है कंप्यूटर का यूज़ करके। ये तो आपके हो गए एडवांटेज कि आपको इतना इतना एडवांटेज मिल रहा है। इसमें फिर डिसएडवांटेज भी तो आते हैं, अगर एक तरफ अच्छा है तो एक तरफ बुरा भी तो हो सकता है। तो ये अभी पता चल जाएगा ये गुड है, गुड भी है और बैड भी है। डिसएडवांटेज जैसे क्या हो गया, the use of computer put a word at a different height. क्या होता है, put a word at different height, मतलब अलग अलग उसमें इनका यूज़ होता है। But every coin has two side, पता है ना, every coin has two side. In that way use of computer has some advantage and some disadvantage also. मतलब अगर कुछ अच्छा भी है तो कुछ बुरा भी है। Many people using computer for negative purpose. कुछ पीपल क्या करते हैं, इसका यूज़ करते हैं निगेटिव पर्पस, मतलब कुछ लोग तो अच्छा करेंगे और कुछ लोग क्या कुछ गलत कामों के लिए भी हो, जैसे हैकिंग हो गया, इन सब के लिए गलत होता है। दे प्ले गेम, गेम खेलने के लिए हो गया, chat for long period of time, किसी से चैटिंग कर रहे हो आप, जैसे किसी से अपने फ्रेंड से ही बात करना चालू कर रहे हो, अगर बाई चांस फ़ोन का यूज़ आप लोग करते हो तो बात करते हो तो आपको टाइम का पता नहीं चलेगा। तो इससे क्या होता है, आपका बहुत ही टाइम लॉस होता है। उसको हम लोग को क्या करना चाहिए, इतना वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर हम लोग उस टाइम का यूटिलाइज किसी और चीज़ में करें तो उससे हम लोग को क्या हो, बेनिफिट हो। तो प्ले गेम खेलने में भी बहुत से लोग क्या करते हैं, वेस्ट कर देते हैं। This causes wastage of time and energy. देखा मैंने बोला ना, इससे क्या होता है, बहुत से टाइम आपके वेस्ट हो जाते हैं, एनर्जी आपकी वेस्ट होंगी, उससे आपको कुछ बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर वो काम आप पढ़ाई में लगाते हो तो उससे शायद आपको आगे चल के आपको क्या मिले, बेनिफिट मिले। तो इसीलिए कहा जाता है young generation is now spending more time on the social side that is always affecting social life. तो जो आपकी जनरेशन आ रही है, जो यंग जनरेशन आ रही है, वो बहुत से ज़्यादा टाइम को क्या कर रही है, स्पेंड कर रही है कहाँ पे, अपने सोशल साइट्स पे, जो कि उनकी जो खुद की लाइफ है उसको इफेक्ट कर रही है। मतलब बहुत से टाइम के वेस्टेज हो रहे हैं, बस आप ये समझ लो। As computer reduce the need of people, it's lead to increase unemployment in society. तो इससे क्या हो रहा है, कंप्यूटर क्या कर दे रहा है, जब कंप्यूटर ही सारा काम कर लेगा तो फिर क्या हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रही है क्या, पीपल की नीड, मतलब ज़रूरत कम पड़ती है। जो काम अभी एक बंदा दो बंदा कर रहा है वो अकेले कंप्यूटर कर लेगा, जो काम वो आठ घंटे में कर रहा है ये चार ही घंटे में कर लेगा। तो इससे क्या हो रहा है कि कंप्यूटर की आने की वजह से हमारी क्या हो रही है, पीपल की नीड कम हो रही है, उससे क्या जनरेट हो रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट, क्योंकि लोगों को जॉब नहीं मिल पा रही है, तो इससे भी ये इफेक्ट हो रहा है। It is one of the main disadvantage of computer. सबसे मेन डिसएडवांटेज है ये कि जिससे क्या हो रहा है, पीपल की क्या हो रही है, अनएम्प्लॉयमेंट सोसाइटी में इंक्रीज हो रही है। A computer has no train और intelligent of its own, it's only perform operation and instructed as instructed. मतलब उसके खुद की कुछ नहीं है, खुद का ट्रेन, खुद की इंटेलिजेंस नहीं है, बस वो अपने ऑपरेशन जैसे कि वो अपने केवल इंस्ट्रक्शन पे ही परफॉर्म करता है, बट वो अच्छा वर्क कर ले जा रहा है। तो इससे हमारी बहुत सी परेशानियाँ क्या हो रही हैं, सॉल्व हो जा रही हैं। नेक्स्ट क्या है, computer is an electronic machine. Glossary पढ़ते हैं, समरी है। क्या है, एक मशीन है जो हमारे वर्क को क्या करती है, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो हमारे वर्क को क्या हो रही है, बहुत ही ईजियर करती है, बहुत ही फास्ट करती है। और वो किस पे बेस होती है, इनपुट प्रोसेस आउटपुट साइकिल पे। ये प्रिंसिपल आपसे पूछा भी जा सकता है। Computer can be classified into three major classes. कौन कौन से क्लासेस जल्दी से बताइए, एनालॉग, डिजिटल और हाइब्रिड। ये क्या है, mode, mode data representation use. Analog computer क्या होता है, operate by using rather than counting, counting के बाद फुल टावर कैरीज और comes along with speaker on the system unit. Full tower carries, tower computer पढ़ाया था ना, वही। नेक्स्ट आप लोग एक्सरसाइज सॉल्व कर लीजिए फटाक से। पहला क्या है, ट्रू फॉल्स है, different machine do different types of work, true. IPO cycle stand for input process output, true, right. Computer suffer from human trait of boredom, no, ये नहीं, ह्यूमन सफर करते हैं, false. Speedometer is example of analog computer, true. Speedometer और थर्मामीटर दोनों था ना। Both super and mainframe computer are slow speed computer, false, ऐसा तो नहीं है, वो वेरी हाई स्पीड में काम करते हैं। नेक्स्ट क्या है, computer is also a machine and work on the principle of, कौन सा होगा, आईपीओ, राइट। नेक्स्ट क्या है, computer work at very high speed and can do क्या, binary, analogue, billion, billion of, पढ़ाया था ना, billion of jobs. Continuous physical phenomena, कौन सा, जल्दी से जल्दी से बताओ, एनालॉग।
Digital computer work with digit zero and, तो उसको क्या बोलते हैं? बाइनरी, पढ़ाया था ना, जो डिजिट वाले होते हैं। Laptop computer is very portable क्योंकि आप उसको इजीली कहीं पे भी ले जा सकते हो। Computer work make our work harder, easy, easier, easier, easier. IPO cycle data instruction enter into the क्या होगा, कहाँ एंटर होता है?
मशीन। नेक्स्ट क्या था आपका? Computer operate by measuring rather than account. तो ये को-, किसका होता है? एनालॉग का। फुल टावर कैरीज और some analogue with speaker on, क्या होगा? Logical, arithmetical, ALU system, system, right. Dash computer are very small computer design to be operated, कौन सा होगा? Palm top. ओके, तो ये मैंने एक्सरसाइज फिल करा दी। ये क्वेश्चन आंसर मैं अभी पीडीएफ बना के दे दूंगी, आप लोग कर लीजिएगा। Okay, neat and clean writing में और एम पी एस फोर्टी और सारा वर्क, अ, कर लीजिएगा नीट एंड क्लीन। कोई डाउट होगा तो उसको पूछ लीजिएगा आप लोग। और क्या बोलते हैं, जो थॉट बताया, बताया है उसको आप लोग अपनी फर्स्ट पेज पे नोट कर लीजिएगा। अभी नेक्स्ट डे है तो दूसरा अपनी एक्सरसाइज पे ऊपर नोट कर लीजिएगा और नीट एंड क्लीन वर्क करिएगा। Okay, thank you so much.